चे ये गैस कबर कैसे खतम होती है पताई नहीं चलता ये भगवान क्या इसका कोई हल नहीं क्यों इसे बड़ बड़ा रही हो भगवान को बुलाओगी तो क्या वो सिलेंडर लाकर देंगे ऐसे मुझे क्यों बहुर हो इस तरह गैस खतम होना और हाथसों के लिए भगवान को नहीं बुलाना चाहिए हमें ही सावधानी बरतनी चाहिए आज का पेपर पढ़ाना इतने कामों के बीच इन सब को चेक करके याद रख पाना मुमकिन नहीं है हाँ मुमकिन नहीं है आज की भागदोड़ बरी जिन्दगी में इन्हें याद रखना ना मुमकिन है लेकिन हमारी समस्या का एक समाधान है इसका नाम है गैस सेफटी डिवाइस हमारे जीवन का सुरक्षा कवच आग से होने वाले हाथसों को रोक कर हमारी रक्षा करता है इस गैस सेफटी डिवाइस को अपने नॉर्मल रेगुलेटर की तरह ही फिक्स कर सकते हैं इसके बाद regulator को इसके उपर fix करना होगा अब meter 0 पर है इसके बाद दोनों knobs को on करें on करने के बाद इस meter को दो बार प्रेस करेंगे तो automatically gas टो तक पहुँचेगा प्रेस करने के बाद meter को हम देखेंगे तो इस वक्त cylinder में कितनी मात्रा में gas है ये हम जान पाएंगे उसे हमें normal regulator के द्वारा 320 पॉंट्स की मात्रा में store तक gas पहुचाता है लेकिन अपने gas safety device को fix करने के बाद ध्यान देंगे तो आपको 160 पॉंट्स कम करके gas को बाहर पहुचाता है ध्यान दीजिए इसके द्वारा आपको 30 दिनों तक आने वाली gas अब 40 दिनों तक तो जरूरी आएगी हम normally store को जला कर उस पर दूद या दूसरी चीज रखकर बाहर चले जाते हैं तो हो सकता है दूद उबल कर store off हो जाए इस तरह off होने के बाद अगर हम normal regulator यूज़ कर रहे हों तो उससे gas पुरा बाहर निकलेगा और वो बाहर निकल कर अगर आप धिहान दे तो हवा से भारी होने के कारण फर्श पर पूरी तरह से फैल जाएगा आप घर के अंदर आकर switch on करे या दोबारा माचिस की तीली जलाएंगे तो आग से होने वाले खत्रों के chances और अधिक हो जाते हैं लेकिन हमारे gas safety device के इस्तिमाल से आप गौर करेंगे तो आप पाएंगे कि इस तरह के आग के हाथ से बिलकुल भी नहीं होंगे अब आप देखिए मैंने माचिस की तीली जला दी और चार और इसे मैं ले जा रहे हूँ लेकिन कोई भी आग का हाथ सब बिलकुल नहीं होगा लेकिन बर्नर के पास जब ले जाओंगे तब ही बर्नर जलता है आपने देखा ना यही है हमारे gas safety device की speciality इस प्रकार बर्नर पर बर्तन को रखने के बाद हमें बच्चों का ख्याल रखना पड़ता है यह दूसरे काम करने होते हैं ऐसे समय में अगर आपकी stroke tube में छेद हो जाए या फिर वो कट हो जाए तो automatically थोड़ी ही देर में gas पूरा फैल कर बहुत बड़े आपके हाथ से होने के चांस असौर अधिक हो जाएंगे लेकिन अपने gas safety device के होते आप गौर करेंगे तो हाथ से की कोई बात ही नहीं है आप खुदी देख लीजे आपने देखा ना बस इतना ही तो automatically 5-10 minutes में हमारा ये device पूरी तरह cut off कर देता है आप देख रहे हैं कि हमारा बनर जल रहा है और घर के बच्चे खेल खेल में अगर इस tube को खीज दे या फिर अचानक इस प्रकार भूल चूक से ये cut भी हो गया तो आप देखेंगे कि automatically हमारा ये store अपने आप off हो जाता है देखा ना अभी आपके सामने ही आपका store off हो गया है उसी प्रकार अगर आप मीटर की सुई पर गौर करेंगे तो आप देख पाएंगे 0 end point आ गया अब इस वक्त अगर आप देखेंगे normally जब ये tube कट हो गया हो तो अचानक tube के कट होने के तुरंद बाद gas leak हो जाती है ऐसे वक्त में अगर हम store on करेंगे तो बहुत बड़ा आप का हाथ सा हो गया आपने सोचा होगा लेकिन आप खुद ही देख लीजे आप ही के आँखों के सामने यहाँ आग को दिखाती हूँ कुछ भी नहीं हुआ कारण है आप खुद जानते हैं gas safety device कारण की बिना अगर gas leak हो जाए तो ये device कितनी जल्दी cut off करता है ये बात में खुद आपको दिखाने वाली हूँ आपने देखाना कितना अद्बुत है इतने कम समय में इसने cut off करता है